Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए आज डिस्कस करते हैं कॉमन रूट कंसेप्ट पे। तो क्या डिस्कस करने जा रहे हैं आज हम लोग? आज हमारा टॉपिक है अभी का कॉमन रूट कंसेप्ट। ओके, तो हेडिंग बना लीजिए कॉमन रूट कंसेप्ट। ये quadratic equation का टॉपिक है कॉमन रूट कंसेप्ट। क्या सीन है हमारे पास? मान लीजिए आपके पास दो quadratic equation है, a x square, a one x square plus b one x plus c one equal to zero and a two x square plus b two x plus c two equal zero, और इन दोनों का एक कॉमन रूट है। सपोज वो कॉमन रूट अल्फा है, यदि हमने उसको कॉमन रूट मान लिया है तो कंडीशन क्या बनेगी? कॉमन रूट दोनों को सेटिस्फाई करेगा तो a one alpha square plus b one alpha plus c one equal to zero and a two alpha square plus b two alpha plus c two equal to zero. So यदि यहाँ से आप इसको इक्वेशन की फॉर्म में लिखेंगे, सो आप देखिए कंपैरिजन मेथड से alpha square b one c two minus b two c one minus alpha, okay, a one c two minus a two c one और यहाँ पे प्लस वन करके इक्वल इक्वल टू वन करके a one b two minus a two b one, ये क्रॉस मेथड हो गया। यहाँ से देखिए इन दोनों इक्वेशन को अगर आप लेते हैं तो अल्फा की वैल्यू कितनी आ रही है, यहाँ से अल्फा की वैल्यू आएगी a two c one minus a one c two upon a one b two minus a two b one, और अल्फा स्क्वायर कितना आ जाएगा आपके पास में, अल्फा स्क्वायर आ जाएगा b one c two minus b two c one upon a one b two minus a two b one, ये आपके पास अल्फा स्क्वायर आ गया। अब ये जो वैल्यू आपने अल्फा की निकाली है वो यहाँ पे आप रिप्लेस कर दीजिए, पुट कर दीजिए, तो alpha a one c two, a two c one minus a one c two है ना, क्या बना है, a two c one minus a one c two का whole square upon a one b two minus a two b one का whole square equal to b one c two minus b two c one upon a one b two minus a two b one. तो ये स्क्वायर से एक कैंसिल हो गया और हमारे पास कंडीशन क्या बन गई, a two c one minus a one c two का square equal to a one b two minus a two b one और into b one c two minus b two c one. तो ये कंडीशन बन गई है। तो इसको बच्चे लोग कैसे याद रख सकते हैं, देखिए इसको याद ऐसे रखना है कि इन दोनों का मल्टीप्लाई, ये वाले का और ये वाले का, इन दोनों का मल्टीप्लाई इक्वल टू इस वाले का स्क्वायर। ओके, तो क्योंकि ये a two c one a one c two है ना, और आप इसको उल्टा भी कर दोगे तो ए माइनस बी का स्क्वायर कोई फर्क पड़ता नहीं है। तो आप इसको कैसे याद रख सकते हो, बीच वाले का स्क्वायर, तो बीच वाला क्या है, a one c two minus a two c one, तो a one c two minus a two c one का स्क्वायर इक्वल टू हाँ ये वाला और मल्टीप्लाई बाई ये वाला, तो a one b two minus a two b one, a one b two minus a two b one and last के दो वाले क्या हैं, b one c two minus b two c one. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस पर काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं अच्छे अच्छे। आइए देखते हैं इस पर बेस्ड एक क्वेश्चन का सोल्यूशन जो आई I T JEE के एग्जाम में आया। यहाँ पर आपसे कह रहा है कि if the equation a x square plus two c x plus b equal to zero and a x square plus two b x plus c equal to zero have common roots. तो देखिए जी आपके पास क्या सीन बनेगा यहाँ पे, जो क्वेश्चन है पहले क्वेश्चन को लिख लो आप अच्छे से, फिर आपको समझ में आ गई है।
ओके, सो एक इक्वेशन आपके पास में है, देखिए a x square plus two c x plus b equal to zero, पहला इक्वेशन। दूसरा इक्वेशन क्या है, दूसरा इक्वेशन है a x square plus two b x plus c equal to zero, ये कंडीशन दी गई है और कह रहा है एक रूट कॉमन है, तो वही कंडीशन लगाई, देखिए क्या होता है, वही कंडीशन जो मैंने आपको बताई थी कि, अम, a one C two minus A two C one का होल स्क्वायर। तो यदि यहाँ से देखा जाए तो क्या बनेगी कंडीशन, मैं ऊपर लिख देता हूँ। तो इधर जो कंडीशन बनेगी वो बनेगी a one C two A C A C minus A B का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब इन दोनों का प्रोडक्ट और इन दोनों का प्रोडक्ट, ठीक ना। देखिए ए सी ए बी तो कर लिया अपन ने, अब ये है और ये यहाँ पे, हाँ ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा equal to A into two B, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा two A B minus two A C और multiplied by A into C, A C, sorry, two C square minus two B square, two B square, ये हमारे पास बन गया सिचुएशन। ओके, यहाँ से देखिए ये तो रहने दीजिए, ए सी माइनस ए बी का whole square equals to two, अगर आप कॉमन लेंगे यहाँ से ए भी कॉमन आएगा तो कितना आएगा ब्रैकेट में बी माइनस सी, और यहाँ से टू कॉमन ले लेंगे इन टू में है तो क्या बच जाएगा C square minus B square बच जाएगा, सी स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए <clears throat> क्या क्या हो सकता है, यहाँ पे C square minus B square, two A B minus C, done. यदि मैं यहाँ से ए कॉमन लेता हूँ तो बाहर मेरे पास ए स्क्वायर बन के आएगा और ब्रैकेट के अंदर कितना आएगा सी माइनस बी का होल स्क्वायर, जिसे मैं बी माइनस सी का होल स्क्वायर भी लिख सकता हूँ, बट फिलहाल सी माइनस बी का होल स्क्वायर मैंने लिख दिया है। ओके, और, और यहाँ से मैंने टू ए माइनस साइन मैंने कॉमन ले लिया तो ये हो गया C minus B into two. Okay, यदि मैंने माइनस साइन यहाँ से कॉमन ले लिया है तो, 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 तो सी माइनस बी, एक काम करिए माइनस साइन कॉमन मत लीजिए, तो इसको बी माइनस सी ही रहने दीजिए, और ये बच गया है C plus B and C minus B, और ये हमारे पास क्या बच चुका है, ये बच चुका है सी माइनस बी और C plus B, done. Okay, अब देखिए यहाँ से एक ए स्क्वायर है तो एक ए से एक ए कैंसिल कर दिया हमने, और यहाँ पे एक सी माइनस बी है तो एक स्क्वायर से एक सी माइनस बी हमने कैंसिल कर दिया, तो बच क्या गया हमारे पास C minus B equal to यहाँ पे हमारे पास टू इंटू टू फोर, और यदि मैं माइनस साइन कॉमन ले लेता हूँ तो यहाँ मैं माइनस मैंने कॉमन लिया तो एक सी प्लस बी है, तो यहाँ पे सी प्लस बी तो ठीक है भाई, और बी माइनस सी का माइनस साइन कॉमन आने के बाद कितना बच जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे बच जाएगा सी माइनस बी, और यहाँ पे एक ए भी बच गया था जो मैं लिखना भूल गया। अब देखिए सी माइनस बी से ये सी माइनस बी क्या हो जाएगा cancel, so A equal to minus का फोर सी और माइनस का कितना फोर बी। तो अब यहाँ से इधर ले जाइए तो A plus four C plus four B equal to कितना ज़ीरो। सो क्वेश्चन में पूछा गया था कि बताइए A plus four B plus four C की वैल्यू क्या होगी। सो करेक्ट आंसर इसका कितना आ रहा है ज़ीरो, जो कि ऑप्शन में नहीं था, तो इसका आंसर जाएगा none of these. Thank you so much. Okay guys, so next question देखिए आपके पास में यहाँ पे क्वेश्चन है कि आपको मिनिमम वैल्यू फाइंड करनी है। एक्सप्रेशन दिया है आपके पास x square mod of x square minus three x plus one equal to zero. तो आपको मिनिमम वैल्यू यहाँ पे फाइंड करनी है कि इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो थोड़ा सा इसको सॉल्व कीजिए। इसके बाद वैसे मॉडुलस फंक्शन है तो कई बार लगता है कि इसकी मिनिमम वैल्यू आपके पास ज़ीरो हो जाएगी, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है, अंदर क्वाड्रेटिक भरा हुआ है इसलिए रिस्क मत लीजिए। चलिए सॉल्व कीजिए इसको। कंप्लीटिंग द स्क्वायर से किया तो x square minus two into x into three by two और प्लस बी का स्क्वायर मतलब nine by four plus one minus nine by four. तो ये क्या बन गया, ये बन गया x minus three by two का होल स्क्वायर और माइनस का फाइव बाई फोर। अब देखो x की वैल्यू बदलेगी तो ये वैल्यू बदलेगी, और अगर इसकी वैल्यू मिनिमम क्या से क्या हो सकती है ज़ीरो, और जिस समय ये ज़ीरो होगा तो ये जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, ये आएगी आपके पास में माइनस फाइव बाई फोर का मॉड, मतलब इसकी वैल्यू फाइव बाई फोर निकलेगी। और, और क्या हो सकता है, एज ए कंप्लीट ये एक वेरिएबल क्वांटिटी बन जाएगा। तो इसको अगर आप z मान लो तो y की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, z minus five by four. Okay, और क्योंकि मॉड लगा है तो इसकी मिनिमम वैल्यू कहाँ पर सेट होगी, इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी वो होगी ज़ीरो पर सेट, ठीक है ना। इसकी जो मिनिमम वैल्यू होगी, इसकी वैल्यू मिनिमम कितनी हो जाएगी, ज़ीरो। तो ये हुआ आपका करेक्ट आंसर ज़ीरो बी।